हेलो फ्रेंड्स आज की विजी लाइफ में हम अपने लिए बिल्कुल टाइम निकाल नहीं पातें जिससे हमारी हेल्फ पर बुरा आसर पड़ता और हमें बीमारिया घेर लेती है बट डोंट वरी मैं आज आपको ऐसे कुछ हेल्फ टिप्स बताऊंगी जिससे आप बीमारियों से दूर रह सकते हो टिप नबब वन है से नो टू टबैको एंड सिग्रेड इंडिया में टबैको से सबसे ज़्यादा मौते होती है दूम्रपान के से वन से cancer होता है जैसे की lung cancer, heart disease यह होने के chances होते हैं इसलिए दूम्रपान का सेवन नहीं करना चाहिए टिप नमब 2 Reach and maintain a healthy weight हमें अपना weight हमेशा control में रखना चाहिए क्योंकि जादा तर बीमारिया मोटा पसे ही होती है ज्यादा वेट से diabetes, heart disease, hypertension, sleep apnea, osteoarthritis जैसी बिमारिया होती है टिप नमबर 3, exercise और a morning walk हमें अपने busy schedule में से work निकाल के सुबह 15 से 20 मिनिक तक exercise या morning walk करनी चाहिए जिससे हमारा दिल मजबूत होता है और heart attack का 50% chance कम होता है cholesterol भी कम होता है और blood pressure भी कम होता है back pain कम होता है और साथ साथ में weight भी control में रहता है walk से overall health भी अच्छी हो जाती है जैसे कि blood sugar control में रहता है और thyroid जैसी समस्या भी control में रहती है tip no.4 don't drink too much ज्यादा drink करने से isophagus, liver, throat, cirrhosis में cancer होने का खत्रा रहता है brain damage हो सकता है और immune system भी कमजोर होती है tip no.5 get enough and a good sleep नीन हमारे health के लिए सबसे ज़्यादा important होती है हमें ज़्यादा से ज़्यादा 7-8 घंटे तक सोना चाहिए जिससे कि हमारा mood अच्छा रहता है और चिड़ चिड़ पन नहीं होता जिसकी वज़े से हम अपना पूरा दिन का काम अच्छे से कर सकते है पर याप नीन से हमारे चेहरे पर dark circle नहीं आते याद रखे कि oversleeping या बहुत कम नीन से हमारे सेहर पर गलत effect हो सकता है तो 7-8 घंटे तक ही सोए tip no.6 base your meals on a starchy food अपने डायेट में starchy food को शामिल करें जैसे कि bread ये starchy food उर्जा, fiber, vitamin B का अच्छा source है इसे अपने डायेट में main part बनाना चाहिए bread, rice, potato, pasta, अनाज ये food में वसा याने की fat कम होता है fiber हमारे weight को control करता है और इसके और भी फायदे होते हैं जैसे कि cups की समस्या को रोकता है vitamin B, red cells के गाठो सहीत कही कारियों के लिए important है tip no.7 eat lots of fruits and vegetables हमें अपने डायेट में ज्यादा से ज्यादा fruit और vegetables खानी चाहिए fruit और vegetables में कई तरह के पोशक तत्व हैं जिन में vitamin C, minerals जैसे folate, vitamin C, potassium और dietary fiber शरीर को fit रखने के लिए हमें रोज boil eggs खाने चाहिए दही हमेशा खाने में शामिल करना चाहिए फूल को भी या पत्ता को भी भी हमेशा अपने डायेट में रखिए अंकूरीत अनाच का सेवन हमें बिमारियों से दूर रखने में मदद करता है पूदीना में पाये जाने वाले तत्व आपके body को हलका रखता है वैसे तूलसी से digestion अच्छा रहता है और कड़ी पत्ता अपने डायेट में शामिल करें इसे वजन कम होने में मदद होती है तमैटो तमैटो का जूस अपने body के लिए बहुत अच्छा होता है इसलिए जब भी हम बिमार होते हैं तो डॉक्टर हमें तमैटो सूप पीने की सलाह देते है टिप नमबर 8 दो टाइप के होते हैं एक होता है saturated fat और दूसरा होता है unsaturated fat hard paneer, cake, biscuits, sauce, cream, mkhan इन चीजों में saturated fat पाया जाता है sugary freeze, drink, cakes, biscuits, pastries इसमें sugar होता है जिससे हमें डातों की समस्या हो सकती है हमें तली हुई चीज़े avoid करने चाहिए उसकी जगह आप baked और grilled food खा सकते है avoid tropical oils like a coconut oil avoid fat from a red meat avoid butter fat in a milk product उसकी जगह आप low fat और non fat milk product यूज़ कर सकते है टिप नमबर 9 eat less salt ज्यादा नमक हमारे सिहत के लिए नुकसान दायक है बहुत नमक खाने से blood pressure बढ़ता है और heart disease हो सकता है adults को हर दिन 5 gram से अधिक नमक नहीं खाना चाहिए टिप नमबर 10 drink more water हमें दिन में कम से कम 2 से 3 लिटर पानी पीना चाहिए ज्यादा पानी पीने से हमारे चेहरे पर glow आता है और इसे weight control में रहता है पानी के कमी से हमें सिर्दर ठकान मैसूस होती है इसलिए हमें ज्यादा से ज्यादा पानी पीना चाहिए टिप नमबर 11 don't skip breakfast सुभा का नाश्ता सुभा का नाश्ता करना बहुत ज़रूरी होता है morning में concentration और alertness के लिए breakfast ज़रूरी होता है for example कम fat वाले और fruit juice और toast एक healthy breakfast हमारे body को energy and nutrient provide करता है कुछ लोगों को क्या लगता है कि breakfast नहीं करने से उनका weight कम हो जाएगा पर ऐसा नहीं होता जो लोग सुभा नाश्ता करते हैं वो reality में healthy होते है tip number 12 be happy and think positive इस tension भरी life में हम खुश रहना ही भूल गये है जिससे हमारी health पर असर पड़ता है happy रहने के लिए लोगों के साथ कुछ time spend कीजिए जो काम करने से आपको खुशी मिले या आप happy महसूस करें वो काम कीजिए for example जो आपकी hobby है वो करें गेन खेल सकते हो shopping पे जा सकते हो fishing कर सकते हो या friends के साथ vacation पे जा सकते हो अगर आप तब भी निराश महसूस करते हो तो दूसरों से advice लो या help लो सबसे आखरी tip है meditation meditation एक ऐसा तरीका है जिससे आप healthy रह सकते है meditation से आपका मन शान्त रहता है और आप काफी relax महसूस करते है खुद पर control करने की शक्ती प्रदान करता है अगर आप हर वक tension में रहते है तो meditation करें इससे आपको बहुत फाइदा होगा if you like our video don't forget to click it and share it via facebook, instagram, whatsapp and other social media platform or site also to subscribe us to receive our new videos regularly don't forget to click bell icon to receive updates we will keep posting 3 to 4 videos once a week regularly I am not only Christian, the only instruction we will go to the next one